दोस्तों, हर बंदा जब ट्रेड करने आता है तो उसके मन में एक सवाल होता है कि मैं ट्रेड कैसे करूं जिससे कि ट्रेंड मेरे पकड़ में आ जाए। अगर मुझे ये पता हो कि मार्केट पॉजिटिव है कि मार्केट नेगेटिव है तो मैं काफी हद तक ट्रेडिंग सही तरीके से कर सकता हूं। देर आर मैनी स्ट्रेटेजीज, बहुत सारी स्ट्रेटेजीज जैसे यूट्यूब में पड़ी हुई हैं, लेकिन आपको ऐसा बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बताने वाला कोई नहीं है कि भाई ट्रेंड क्या चल रहा है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ट्रेंड को कैसे रीड किया जाता है और आप परफेक्ट तरीके से ट्रेंड को कैसे रीड कर सकते हैं। आपको पता लग सकता है कि मार्केट किस लेवल के बाद में नेगेटिव हो जाएगी, किस लेवल के ऊपर पॉजिटिव हो जाएगी और उसके साथ में ट्रेंड को कब तक आपको चलाते रहना है, चलाते रहना है। इस स्ट्रेटेजी के थ्रू आप स्ट्रैटेजी के थ्रू बहुत बड़ा पैसा कमा सकते हैं अगर आप तरीके से सलीके से काम करेंगे। तो मेरा नाम है डॉक्टर देवेंद्र, आप देख रहे हैं Trade With Dr Devendra और यहाँ पे हम सीखते हैं कि Intraday Trading कैसे करते हैं। आपको ये सिखाता हूं मैं कि किस तरीके से आप Intraday Trading के अंदर आप अर्निंग कर सकते हैं। अगर आप ऑफिस वर्क गोइंग हैं, अगर आपको पता नहीं चलता है, आप बिगिनर हो कि आपको ट्रेड किस तरह से किया जाए या फिर ट्रेंड का पता नहीं चलता है, तो आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा ताकि आपकी लाइफ थोड़ा सा इजी हो जाए। आपको करना क्या है, आपको देखिए, आपके सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज होती है ट्रेंड को रीड करना। अब देखिए, जब ट्रेडिंग व्यू पे हम आते हैं या फिर किसी भी प्लेटफॉर्म पे, जैसे कि धन हो गया है ना, जैसे कि आप अगर धन में लॉगिन करेंगे, आप धन में लॉगिन करेंगे, ठीक है, मैं यहां से लॉगिन कर देता हूं, मुझे आ, यस, आप धन में लॉगिन कर सकते हैं इस तरीके से। तो मैं धन में लॉगिन कर दिया यहाँ पे, और आप ये ट्रेडिंग व्यू पे भी कर सकते हैं जिस तरीके का भी सिस्टम अभी मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं, ठीक है जी। तो आपको डिपेंड ये करता है भाई क्या ट्रेड करना चाहते हैं आप। जैसे कि इस सिस्टम में मैं यहाँ पे लगा देता हूं। अब सबसे पहला ध्यान काम आपको करना है, अगर मैं ये चार्ट आपके सामने पुटअप कर दूं 15 मिनट का, तो और आपको बोलूं कि आपको कॉल में काम करना है या पुट में काम करना है, मेरे सवालों को बहुत डायरेक्टली और बहुत प्यार से सुनिएगा। तो यहाँ पे आपको मैं पूछूं कि भाई मार्केट का ट्रेंड क्या चल रहा है और आपको कॉल में काम करना है पुट में काम करना है, मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूं आप नहीं बता पाएंगे कि आपको कॉल में काम करना है कि पुट में काम करना है, अगर आपको ट्रेंड रीडिंग सही तरीके से नहीं आती है तो। ठीक है, अगर मार्केट यहां पे खड़ी हुई है और फिर उसके बाद मैं आपको बोलूं कि किस लेवल के नीचे मार्केट सेल में चली जाएगी, किस 15 मिनट की कैंडल के बाद में ट्रेंड चेंज हो गया, आपको स्कैल्पिंग करनी है, तो आप कैसे करोगे? अगर आपको मैं सवाल पूछूं तो भी आपके जहन में यही सवाल आता रहेगा, सर कैसे करा जाए, मुझे तो पता नहीं चल रहा है कि किस तरीके से इसका निवारण होगा, किस तरीके से इसमें ट्रेड होगा। तो अगर आपको पता नहीं चलता है तो मैं इस वीडियो के थ्रू आपको समझाने वाला हूं, सिखाने वाला हूं। तो ध्यान से सुनिएगा ताकि आपकी ट्रेडिंग थोड़ा इंप्रूव हो और आप एक बेहतर ट्रेडर बन पाओ। अगर आप एक नॉर्मल स्कैल्पिंग करते हो, स्कैल्पिंग स्ट्रेटेजी का यूज करते हो, आपको तरीका नहीं पता है कि ट्रेड कैसे किया जाता है, तो ये वीडियो आपके लिए है, ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा कि मैं क्या बता रहा हूं। अगर आप यहाँ पे नॉर्मल कैंडलस्टिक्स को देखोगे तो कैंडलस्टिक्स कभी नीचे कभी ऊपर कभी नीचे कभी ऊपर जाएंगी और आपका दिमाग ऐसी तैसी इधर उधर होता रहेगा। लेकिन अगर आप सलीके से ट्रेड करने वाले ट्रेडर हो तो आप क्या करना, आपको क्या करना चाहिए, तो इस 15 मिनट के चार्ट को, नॉर्मल चार्ट को आपको ऐसा खोल के Renko चार्ट में कन्वर्ट कर देना है। अब Renko चार्ट में जैसे आप क्लिक करने जाओगे तो आपको ट्रेडिंग व्यू पे आपको ये चलाने नहीं देगा, बोलेगा भैया आपको तो ट्रेडिंग व्यू का प्रीमियम प्लान लेना पड़ेगा। इसके लिए आपको क्या करना है, आप सीधा जाओ धन के प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। धन के प्लेटफॉर्म पे जाने के बाद में आप इसमें इंडेक्स में ऐसे सेलेक्ट कर लो और निफ्टी बैंक को ऐसा सेलेक्ट कर लीजिएगा। निफ्टी बैंक को सेलेक्ट करने के बाद में आपको चार्ट इस तरह का 15 मिनट का दिख जाएगा। भाई 15 मिनट का चार्ट तो इस तरह का दिख रहा है। अब इसी चार्ट को आपको करना क्या है, इसी चार्ट को कन्वर्ट कर देना है। यहाँ पे देखिएगा जहाँ कैंडल्स बनी हुई है, इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पे Renko बना हुआ है, इसको Renko में कन्वर्ट कर दीजिएगा। मैंने Renko में कन्वर्ट कर दिया है। कन्वर्ट करने के बाद में इसका बॉक्स साइज, बॉक्स साइज आपको कुछ नहीं करना, इसको 50 कर दीजिएगा, आपको 50 कर देना है, इसको ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। अब उसके बाद में इसमें कैसे पहचाने की ट्रेंड क्या चल रहा है, तो अब उसके लिए अगर आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस फाइंड करना नहीं आता है क्यूमुलेटिव, तो आपको सिर्फ और एक काम करना है, यहाँ पे चैनल पे जाइए, डोंकन चैनल्स लिखिए। इसीलिए बोल रहा हूँ वीडियो को पूरा देखना, ध्यान से देखना, ठीक है। अब डोंकन चैनल की सेटिंग्स भी देख लीजिए, आपको कुछ चेंज नहीं करना है, ऐसे ही रख देना इसको, ठीक है। तो टॉप हो गया, ये आपका रेजिस्टेंस हो गया, यहाँ पे आपका मिड पॉइंट पे सपोर्ट हो गया ये, और इस तरीके से ये एक बॉटम सपोर्ट आपका 49,901 का हो गया। रेंज जो आपकी है वो 50,609 की है, जिसके ऊपर जाने पे ब्रेकआउट होगा, और इसका सपोर्ट एरिया जो है वो 50,255 का है। ये आपको पता चल गया। अब इसके बाद में आपको इंडिकेटर सेक्शन में जाना है और जाने के बाद में यहाँ सुपर ट्रेंड लगा लेना है। इस तरीके से सुपर ट्रेंड लगा दिया मैंने। अब इसकी जो सेटिंग्स है उस पर ध्यान दीजिएगा, इसकी सेटिंग कुछ नहीं है। यहाँ पे जाइए, यहाँ पे लेंथ में 1 कर दीजिए और इसको 2.1 कर दीजिए इस तरीके से।
अब आपका पा, आपके पास में परफेक्ट सेटअप रेडी है कि आप निफ्टी बैंक के ट्रेंड को बता सकते हो कि भैया 10 बजे के बाद ट्रेंड जो था वो नेगेटिव हो चुका था, यानी कि अगर आपको स्कैल्पिंग करनी थी तो आपको सिर्फ और सिर्फ पुट्स में करनी थी, कॉल में काम करना ही नहीं था। अगर आप 15 मिनट के इस पैटर्न को फॉलो करोगे तो आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि आपकी ट्रेडिंग में कितनी इंप्रूवमेंट आने वाली है, अगर आप सलीके से ट्रेड करोगे तो। मुझे जो भी सुन रहा है, देखो भाइयों, अगर आपको इंडेक्स ट्रेडिंग में पैसा बनाना है तो आपको एक इंडेक्स पकड़ के चलनी पड़ेगी और ये सारे के सारे ट्रेंड के हिसाब से ट्रेड्स आपको मिल जाने वाले हैं। अब इसके बाद क्या करना है, इसी चीज धन लेआउट को दो भागों में डिवाइड कर दीजिएगा। डिवाइड करने के बाद में देखिए यहाँ पे आपको वो सेम चीज दिखाई दे रही है। अब आपको काम करना है पुट में, क्योंकि भाई पुट का ट्रेड चल रहा था, ट्रेंड चल रहा था आज, तो मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे fifty thousand five hundred, fifty thousand five hundred की पुट सेलेक्ट कर लूंगा, 50,500 की पुट सेलेक्ट कर लूंगा। ये मैंने पुट सेलेक्ट कर ली। अब 313 का भाव आ गया यहाँ पे। अब मुझे काम करना है, काम करते वक्त मुझे ध्यान देना है कि भाई अब मुझे इसमें स्कैल्पिंग करनी है और स्कैल्पिंग के लिए मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है भाई कैसे एंट्री करना है, कैसे एग्जिट करना है। तो इसको Renko से नॉर्मल चार्ट में कन्वर्ट कर दो और 1 मिनट के चार्ट पे चले जाओ इस तरीके से, सॉरी 1 मिनट के चार्ट पे आप इस तरह से रीसेट चार्ट व्यू के थ्रू चले जाइए। अब इसके बाद में मैंने आपको जैसे समझाया पिछले वीडियो के थ्रू कि आप इसमें ई एम एस का यूज कर सकते हो। ई एम ए का यूज करने के बाद में आप ई एम ए क्रॉस लगा दो ऐसे, और इस रीडिंग को यहाँ पे जो 9 एंड 26 लिखा हुआ है इसको 9 एंड आप नाइन, नाइन की जगह आप इसको 8 कर दीजिएगा और इसको आप 15 कर दीजिएगा। इस तरह से ई एम ए सेलेक्ट हो गए आपके, तो आपकी ट्रेडिंग में अब आप आराम से काम कर सकते हो। जैसे कि 10 बजे के बाद में आपका ट्रेंड जो था वो पॉजिटिव हो चुका था, सॉरी नेगेटिव हो चुका था। तो 10 बजे के करीब अगर मुझे कोई ट्रेड मिलता तो यहाँ पे देखिए 9:52 ये जो कैंडल है ये नेगेटिव हो चुकी थी दस बज नौ बज के दस बजे करीबन। तो 10 बजे के बाद में कोई भी ट्रेड इनिशिएट होने पे आप ट्रेड ले सकते थे। तो यहाँ पे जो ट्रेड इनिशिएट हुआ दस बज के नौ मिनट पे, आप इसको 313 पे एंट्री करते, हाई लगाए 376 का। आप एंट्री कैसे करेंगे, देखिए मैंने आपको पहले भी समझाया कि आप पॉजिटिव कैंडल पे एंट्री करेंगे। देखिए समझ में आ रही है आपको कि नहीं आ रही है? वीडियो को ध्यान से देखते जाओ लास्ट तक, ऐसे कंटेंट बनाता नहीं है कोई, बिकॉज पता ही नहीं है, है ना। तो यहाँ पे आप एंट्री कर सकते हैं, एक एंट्री आप इधर इस जगह पे कर सकते हो, एक एंट्री आप इस पे कर सकते हो, मिस हुआ तो यहाँ कर सकते हो, और स्टॉप लॉस पिछली कैंडल का लो रहेगा। क्यों कर रहे हैं हम ऐसा? क्योंकि हमारा जो ट्रेंड है वो वो किसकी साइड है? नेगेटिव साइड है। ये क्लैरिटी आपको कैंडलस्टिक पे आ ही नहीं सकती, तो ध्यान से इस चीज को सुनिएगा। यहाँ पे जो आपको टारगेट मिला इस जगह पे, वो टारगेट बहुत जबरदस्त था। आप यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन शॉर्ट पोजीशन कर सकते हैं। लॉन्ग पोजीशन आप यहाँ पे बनाते तो आप आराम से यहाँ पे कैप्चर कर ले जाते जो आप डिजर्व करते हो। अब नेक्स्ट एंट्री देखेंगे। नेक्स्ट एंट्री दोबारा से इसके ऊपर कैंडल क्लोज हुई, हमारा स्टॉप लॉस ये रहा, ठीक है। क्लोजिंग बेसिस में हाई कितना लगा है? 354। एंट्री कहाँ थी? 324, ठीक है जी। अब नेगेटिव ही चल रहा है, नेगेटिव ही चल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे एक बार फिर से यहाँ पे एक पॉजिटिव कैंडल बनी है, पॉजिटिव कैंडल में क्लोजिंग बेसिस में 240 की 240 का स्टॉप लॉस, एंट्री है 254। हाई कितना लगा है दादा बताओ जरा, जरा बंदों को बता दो, बिकॉज यकीन नहीं होता लोगों को। तो यहाँ पे आप लॉन्ग पोजीशन बनाते, आपका स्टॉप लॉस पिछली कैंडल का लो है, ठीक है जी। आप यहाँ पे अगर लॉन्ग पोजीशन बनाते भाई तो इसका जो हाई लगा है दोस्त वो करीबन करीबन 116 पॉइंट का लगा है, वन इस टू एट का रिस्क रिवॉर्ड। फिर दोबारा हमको सीधी सादी बात है, हमको पुट पे काम ही करना है, कॉल पे काम करना ही नहीं है, क्योंकि भाई ट्रेंड नेगेटिव है। इससे पहले सेम स्टोरी अब एक दिन पहले चेक कर लेते हैं, जब 11:15 पे आपकी जो कैंडल है वो पॉजिटिव हो गई थी तो 50,040। तो मैं अगर यहाँ पे 50,000 की कॉल, 50,000 की कॉल को देखता, ठीक है, बैक टेस्ट ऐसे करते हैं, तो यहाँ पे अगर मैं 50,000 की कॉल को देखता और कॉल के हिसाब से काम करता तो एक दिन पहले जो ट्रेडिंग हुई है यहाँ पे, यानी कि मैं अगर बात करूं तो यहाँ पे आपकी बात हो जाएगी, ये रही देखिए, एक दिन पहले, एक दिन पहले करीबन ग्यारह पंद्रह, ग्यारह पंद्रह के बाद ये पॉजिटिव हो गया था। इसका मतलब है 11:15 पे जो ब्रेकआउट है 370 का, उसका स्टॉप लॉस था 352, और यहाँ पे उसने एक अकेले ट्रेड ने इस जगह की एंट्री, जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, तो ये एक जगह की एंट्री पे इसने one is to you know one is to one minute, the stop loss is here, तो वन इज टू सेवनटीन का आपको टारगेट मिल जाता। प्रोबेबिलिटी समझ रहे हो, यहाँ से एंट्री आपकी पॉजिटिव हो चुकी थी, तो आप इसको अचीव कर सकते थे that too within an hour, यानी कि आप 250 पॉइंट कैप्चर कर सकते थे। बट ट्रेंड के साथ बने रहना इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप मान लो यहाँ पे कैंडल पे देख रहे हो, नहीं समझ में आएगा यार, तुम चाहे इतना दिमाग लगा लो, समझ में नहीं आता। तो अगर ट्रेंड के साथ बने रहना तो this is the strategy you can follow और इसके हिसाब से काम कर सकते हो। अब आपका मन में सवाल होगा क्या धन तो मेरे पास है नहीं, मैं क्या करूं? तो आपके पास धन नहीं है तो एंजल है, एंजल नहीं है तो क्या Fyers है? अगर तीनों नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे जाओ और अपना साइन अप करो, यूज करो यार। और इसकी सबसे बड़ी खूबी यह है कि आप direct trade from directly from chart आप कर सकते हो। अगर इन चीजों को अलाइन होके काम करना चाहते हो तो मेरा Telegram Channel यहाँ पे है, इसमें मैं सारी अपडेट्स लाइव मार्केट में आपके साथ शेयर करता ही रहता हूँ। तो ये सारी अपडेट्स आपको इस तरह से मिल जाएंगी। देखिए बीएनएफ पे कितने ट्रिगर्स आए, अगर आप आज कम करते ग्यारह हजार आपके थे, अगर आप स्टॉक ऑप्शंस में करते आप एक चौरासी हजार के प्रॉफिट में होते। But the thing is that आपको ट्रेडिंग तो सीखनी पड़ेगी, and that's why I made this video to make you understand that what is the power of Renko and how you can align this thing with call options and put options. So if you are interested, अगर अच्छा लग रहा हो वीडियो तो इसको ध्यान से देखो। जो दोस्त आपके लॉस कर रहे हैं उनको भेजो साला और बोलो कि देख भाई ऐसे करेगा तो तेरा नुकसान नहीं होगा, कम होगा। सबसे बड़ी बात है साहब, मैं एग्री करोगे मेरे से कि डायरेक्शन का ही पता नहीं चलता कि किस तरफ जा रहा है भाई, पॉजिटिव जा रहा है, नेगेटिव जा रहा है। पता चला कॉल में जाना है तो आप पुट कर रहे हो, पुट में जाना है तो कॉल में कर रहे हो। और सबसे बड़ी बात है कि 8:15 वाली जो स्ट्रेटेजी है मैंने बता दी भैया, कब एंट्री करनी, कब एग्जिट कर लेना है, कहाँ पे आपको पावर दिखेगी, तब आपको क्या करना है। वेरी सिंपल एक्सरसाइज। आप एक मिनट पे नहीं करना चाहते भाई, पांच, पांच मिनट पे करना चाहते हैं, आप पांच मिनट पे करो ना भाई, तुमको कौन रोक रहा है पांच मिनट पे काम करने से। But the only thing is there which is very very important to remember कि यहाँ पे जब आपको ट्रेल करने की बारी आएगी तो टारगेट्स भी बहुत बड़े बनेंगे और जो स्टॉप लॉस है वो भी थोड़े से बड़े से होंगे, तो आपको लेना जरूर पड़ेगा। तो रिस्क रिवॉर्ड का खेल है, आप आराम से काम करो, मजे करो जिंदगी में। तो this was the video wherein I explain to you कि ट्रेंड ट्रेडिंग कैसे करते हैं, और this very different, you will not get it anywhere. आपको सीखना है तो आओ सीखो, समझो। We are the people who are guiding many many people on this particular thing, and Renko Masters करके मेरा एक ग्रुप है, तेरह सौ से ज्यादा ट्रेडर्स हैं जो आराम से ट्रेड करते हैं यहाँ पे और मजे करते हैं, है ना। तो आप, आप भी इसका हिस्सा बन सकते हो अगर आप ही हो ट्रेंड, राइट। अगर नहीं हो तो पहले सीखो क्या होता है ये, right. Thank you so much, take care and bye bye, see you. चलो चलो चैनल सब्सक्राइब करो, जल्दी करो, बाय।